तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट आपका दोस्त अमित शर्मा और आप देख रहे हैं Mad mechanic garage. तो आज की वीडियो जो है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। वैसे लगभग मेरी हर वीडियो इंपॉर्टेंट ही होती है क्योंकि वो किसी ना किसी टॉपिक से रिलेटेड होती है और बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो आज का जो टॉपिक है वो है O2 sensor. O2 sensor बहुत इंपॉर्टेंट होता है, किसी भी आज की लगभग सभी गाड़ियों में बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है क्योंकि इस पे आपकी कार की कई सारी चीज़ें जो है वो डिपेंड होती हैं। तो आज उस बारे में बताऊंगा, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले ये जान लेते हैं कि O2 sensor काम क्या करता है और ये लगा कहाँ होता है। तो सबसे पहली चीज़ जो है ये O2 sensor आपके एग्जॉस्ट सिस्टम में लगा होता है। एक मैनिफोल्ड के पास जो कन्वर्टर है वहाँ पे लगा होता है, दूसरा होता है कन्वर्टर के दूसरे साइड लगा होता है। तो अब ये काम क्या करता है, तो कई गाड़ियों में एक Sensor लगा होता है और कई में दो Sensor लगे होते हैं। एक Sensor वाले का काम होता है कि ऑक्सीजन की मात्रा चेक करके आपके कार के ECU को बता देना कि हाँ ऑक्सीजन की मात्रा सही है, तो गाड़ी जो है फ्यूल जो है वहाँ पर सेव करती है, क्योंकि ये आप Sensor जो है आपका फ्यूल भी सेव करता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जिसमें दो होते हैं उसमें क्या क्या होता है कि जब आपकी गाड़ी में दो Sensor लगे होते हैं तो एक का काम होता है ऑक्सीजन को सेंस करना और दूसरे का काम होता है आपके कैटलिक कन्वर्टर जो उसके अंदर जो मटेरियल भरा हुआ है, जो हनीकॉम्ब के शेप में होती है, जिसमें से एग्जॉस्ट गैस फिल्टर होकर निकलती हैं, वो अच्छे से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, वो सेंस करके कार के ECU को मैसेज भेजना, बस यही इसका जनरली काम होता है। अब अगर ये ख़राब हो जाए तो प्रॉब्लम क्या आती है? सबसे पहली चीज़ बेसिकली चार प्रॉब्लम आती हैं, इससे ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी नहीं गाड़ी में। सबसे पहले तो आपका check engine light आ जाएगा, अगर क्योंकि अगर ये बहुत ज़्यादा इशू कर रहा है तो check engine light आपके यहाँ आ जाएगी। दूसरा है कि Engine मिसिंग जो है यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त करेगा, Engine जो है मिसिंग करेगा, लोड नहीं ले पाएगा, इस तरह की प्रॉब्लम यहाँ आएगी। दूसरा है कि क्योंकि अगर ये सेंस नहीं कर पाएगा तो गाड़ी जो है अगर सिंगल टू Sensor वाली होगी तो वहाँ पर आपका काला धुआं जो है गाड़ी देगी, और डबल Sensor वाले में भी कुछ इसी तरह का प्रॉब्लम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। फिर जो लास्ट प्रॉब्लम है वो है आपकी कि आपकी कार का जो माइलेज है वो बहुत जो है बहुत तगड़ा ड्रॉप करेगा और फ्यूल कंजप्शन जो है गाड़ी का यहाँ पर बढ़ जाएगा। तो अगर आपकी गाड़ी में इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, गाड़ी ब्लैक स्मोक, वैसे ब्लैक स्मोक कई Sensor के कारण आता है, तो अगर आपको जानना है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, तो मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा कि कौन-कौन से Sensor की वजह से ब्लैक स्मोक आता है, कौन-कौन से Sensor की वजह से जो है गाड़ी जो है Engine मिसिंग करती है, सारी चीज़ें जो है मैं बना दूंगा। तो अगर आपकी गाड़ी में इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बेसिकली जो है वो चार प्रॉब्लम आती हैं। सबसे पहला आपकी check engine light आ जाएगी, दूसरा है कि Engine का माइलेज जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, फ्यूल कंजप्शन बढ़ जाएगा।
तीसरा है आपका इंजन मिसफायर बहुत करेगा, बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन की प्रॉब्लम आपको आएगी, आपका सब कुछ सही होगा तो भी प्रॉब्लम आएगी। तो आपको Sensor को चेक भी कराना पड़ेगा। कई बार क्या होता है कि स्कैन कराने के बाद भी O2 sensor जो है वो प्रॉपर काम नहीं करता, क्योंकि वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत काम कर रहा होता है, या फिर उसकी जो ऊपर की जो जाली होती है वो कार्बन की वजह से बंद हो जाती है, तो उसके कारण भी यहाँ पे प्रॉब्लम आती है, ठीक है। और लास्ट जो है वो आपका आता है ब्लैक स्मोक, बहुत ज़बरदस्त जो है ब्लैक स्मोक आता है। तो बेसिकली यही चार प्रॉब्लम है। O2 sensor आप जान चुके हैं कैसे काम करता है, कहाँ लगा होता है और क्या फॉल्ट आते हैं। तो अगर आपकी कोई क्वेश्चन है Sensor या वायरिंग से रिलेटेड या कार के engine, डेंटिंग, पेंटिंग, ओवरऑल गाड़ी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो आज की video में बस इतना ही। अगर आपको video पसंद आए हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगली video में एक नए टॉपिक के साथ।